नमस्क्राइब दोस्तों एक बार फिर से आपका स्वागता आश्या करता हूँ आप सभी एच्छे होंगे दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे बिहार बीएसी नर्सिंग एप्लिकेशन फॉर्म और साथ ही आपका जो एंट्रेंस एक्जामनेशन प्रवेस परिक्सा है कब होगी आपके काफी सारे कमेंट्स आ काफी सारे डाउट भी थे किसारे इसका इंट्रेंस एक्जामानेशन कैसे होगा और साथ ही हम इसकी प्रिप्रेशन किस तरीके से करें जिसी कि posición हमारा hijisan selection हो जाए तो सारी जानकरी दोस्तों आपको इस वीडियो मिलेगी वीडियो को सुरूशन तक जरूर देखिए अगर आप हमार चैनल पर नए है चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करें जिसे के आने वाले से वीडियो चुन आपको मिल सके तो दोस्तों आपके बिहार में बीएसी नर्सिंग के लिए एक प्रवेश परिक्सा कंड़र्ट करवाई जाती है जिसे बिहार कंबाइड एंट्रेंस कॉंपिटेटर एग्जामिनेशन बोर्ड की दोस्तों बिहार के बीएसी नर्सिंग में एड्मेसल लेने के लिए क्या eligibility criteria रहेगा, paper pattern क्या रहेगा, syllabus वगरा मैंने detail में आपको separate वीडियो में जानकरी provide करवा रखी है तो आप हमारे चैनल पर जाकि वो वीडियो देख सकते हैं जिसमें आपको complete information मिल जाएगी जैसे कि आ तो उस playlist में आपको वीडियो मिल जाएगा, उस वीडियो में आप सारी जानकरी प्राप्त कर सकते हैं तो ये वीडियो है दोस्तों इसको almost कापी सारे student ने देखा भी है उसमें जिन candidate के doubt दे वो इस वीडियो में clear किये जाएंगे कि आप अपनी preparation किस तरीके से करें और आपक date का और उसका अभी objection लिए जा रहे हैं अगर किसी भी student को कोई objection है उसके result में तो आपको 30 मार्स तक की date दी गई है 30 मार्स तक आप objection raise कर सकते हैं ओपिशिल वेबसाइट पे जाकिए तो दोस्तो हर एक state में जो एंट्रेस examination कंड़र्ट करवाए जाता है admission के लिए तो वो 12th के examination के बाद में ही कंड़र्ट करवाए जाता है तो इस पर से अगर देखा जाए तो आपके जो application form है वो आपके अप्रेल के first week या second week में आपके application form जाएगी तो इसका मतलब है कि आपकी एक महिने में आपकी जो counseling process वो complete की जाएगी और अगस्त मन्त से आपके जो classes है वो regular basis पर start हो जाएगी अब कुछ candidate के यह doubt रहेगा है कि सर्फ पिछली बार तो examination 21 session के लिए काफी late conduct करवाए गया था तो दोस्तो late conduct करवाने का ये reason था कि 21 में जो COVID-19 का crisis सल रहा था उस वज़े से काफी सारी universities colleges का schedule हो भी change हो गया था जैसे कि आपने NEET का भी देखा होगा तो NEET का भी exam है वो काफी late हो था और उसके NEET 21 session के लिए counseling process भी complete हो चुकी है तो COVID-19 की वज़े से काफी सारी universities colleges में admission procedure late हो था लेकिन इस बार इस तरह कोई भ process से वो start कर दी जाएगी और आपकी जून में entrance examination conduct करवा जाएगा तो इस बैसे इस पर अगर आप देखा जाए तो आपके पास में almost 60 days का ही time बच रहा है अगर आप properly count करें तो 60 days में ही आपको जो आपका syllabus है वो complete करना होता है entrance examination आपके physics chemistry और biological आपका syllabus आपको पूचा जाता ह है और paper language है वो हिंदी और इंग्लिस दर्णो लेंग्वेज में ही होती है जो entrance examination conduct करवा जाता है आपका B, C, E, C, B के दवारा वो आपका government college के लिए ही conduct करवा जाता है तो जो seat metrics है मैंने already previous video में आपको detail में बता रहा है तो वो video देखे आपके जो भी paper patterns related या seat कितनी है या provide करवा दी जाएगी और आपको अपना form किस तरह के से feel करना है उसकी भी सारी जानकारी provide करवा दी जाएगी तो step by step by follow करके आप अपने basis भी application form को feel कर सकते हैं अब दोस्तों बात आती है कि काफी सारे student का यही mostly doubt था कि sir हम nursing की preparation किस तरह के से करे क्योंकि physics chemistry और biology का syllabus है वो काफ जो 11th और 12th का जो आपका syllabus पूछा जाता है तो उसमें आपने 11th में भी अच्छे से study की वी और 12th में भी आपने अच्छे से study वी तो इन 60 days को आपको अच्छे से utilize करना है क्योंकि दोस्तों जो एक बार time निकल गया time was lost cannot be regained back अगर एक बार time निकल गया तो आप उसको वाप पस नहीं ला सकते तो आपके पास में एक अच्छी opportunity है जिन्दी के हर इंसान को मौका देती है और आपके पास में भी एक खूपसरत मौका है तो पूरा तन्म मन और दन लगा के exam की आपको तयारी करनी है और जो time आपके पास में है उस time का आपको effectively utilize करना है ऐसा नहीं कि time पर study पर focus कर रहा है वो आपकी जिए जो government setup ले जाएगा तो मेरा यहीं करना है कि आप ज्यादा से ज्यादा क्यूशन practice कीजे क्योंकि already आपके जो concept वो clear है आपने 11th की study की है आपने 12th की भी study की है तो जो आपके जो 60 days का भी time बच रहा है इसमें आप ज्यादा से ज्यादा क्यूशन practice कीजे जितने ज्यादा क्यूशन practice करेंगे उतना ही ज्यादा आप अच्छा score gain कर पाएंगे तो उसके लिए दोस्तों मैंने आपको description box में e-book provide कर रवार की है जिसमें आपका physics, chemistry और biology complete syllabus cover करती है यह आपकी Hindi medium के जो kind data उनके लिए है और English medium के जो kind data उनके लिए भी provide कर रवार की है तो आप अगर इस e-book को अच्छे से follow कर लेते हैं 60 days में वैसे दोस्तों यह काफी बड़ी है तो आप यह ना सोचे कि मैं इसे 2 दिन में या 5 दिन में इसको cover कर लूँगा क्योंकि सपलता पाने के लिए दोस्तों कोई भी short way नहीं होता है आपको सपलता अग जो e-book मेरे दोरा provide की गी है अगर आपने इस कोचे से follow कर लिया दोस्तों तो आप जो बिहार B.A.C. नर्जिंगा entrance examination conduct करवाया जाएगा government colleges के लिए उसमें आप 100% अपने लिए seat है वो confirm कर लेंगे तो उसके लिए जो link दिया गया उस पर आपको simply click करना है जैसे आप click करेंग जैसे या बाइनव पर click करेंगे दोस्तों तो इस तरह के center पर साजाएगा इसमें आपको अपना नाम फिल करना है अपनी active email id आईडी आपकी active होनी जिसके आपके पास में password हो अपनी contact details और आपको next पर click कर देना है जैसे ही next पर click करेंगे दोस्तों आपको payment के लिए पूछा तो जो आपने यहाँ पर email id फिल किये एक download file का link आपको इस email पर भी जाएगा तो वहाँ से भी आप अपनी ebook को download कर सकते हैं और दोस्तों अगर कोई भी doubt कमेंड box में पूछ सकते हैं या मुझे instagram follow करके वहाँ से जानकर ले सकते हैं instagram का link आपको description box में दिया गया है तो दोस् पिर आपको जिंद्गिये में कभी भी लेउंदर 12 की study आपको नहीं करनी होगी फिर आपको college में जाने के बाद में अपनी जो B.A.C. nursing का syllabus है वही आपको read करना होगा लेकिन आप अगर एक बार government college में admission level लेते हैं तो दोस्तों आप economically भी अपनी family का आप support कर सकते हैं क्योंकि अगर आप private में admission लेते हैं तो private में आपके per year के ही आपकी date से 2 lakh रुपे की आपकी fees रती है private colleges में और आजकल private colleges में भी admission easily हो पाना मुश्किल है क्योंकि सभी जिगापे entrance examination के basis पे ही आपको admission दिया जारा चाहिए private हो या government हो तो अगर आपको admission लेना है तो आप government की अच्छे से preparation कीज़े government seat आपको मिल सके और उसके लिए आपको थोड़ी सी मेनत करने होगी केवल आपकी जिंदगी के आपकी life की ये 60 days सबसे important है अगर आपने इन 60 days को पूरे dedication के साथ में दे दिया तो दोस्तों ये 60 days आपको जिंदगी बर याद रहेंगे और यही आपके career को decide करेंगे तो इस तरह के से आप अपनी preparation कर सकते हैं इंगलिस के candidate के लिए मैंने same इसी तरह के से objective ebook आपको link को मादिम से provide करवार किये तो उसको भी आप avail कर सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा क्यूशन practice कीज़े दोस्तों और अगर आपको theory best अगर आपके मान लीजे कि कोई भी concept क्लियर नहीं है तो मैंने उसके description box में link दे रहा है physics chemistry और biology का तो आप उसको भी avail करके अपनी study को properly कर सकते हैं लेकिन मेरा यह करना है कि in 60 days में आप क्यूशन practice पे ज्यादा focus कीजिए जिसे कि आप अपना score है वो अच्छा gain कर सके हैं आई होग दोस्तों आपके लिए video useful जिसे कि आप जो last में आपका interest examination conduct करवाय जाए तो उसमें आपको अच्छा score आप gain कर सके हैं वीडियो पसंद आई वीडियो को like करें शेर करें धन्यवाद जे ही जे भरत